Hello friends, welcome to my vinita super classes. आज हम बिहार बोर्ड के वर्ग आठ में atit sevartman में पाठ दो देख लेते हैं। पाठ का नाम है भारत में अंग्रेज राज्य की स्थापना। इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आइए हम लोग पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। रिक्त स्थानों को भरें। क, भारत और यूरोप के बीच स्थल मार्ग से होने वाले व्यापार में खाली स्थान की महत्वपूर्ण भूमिका थी। तो जो है कि इस खाली स्थान में जो है कि अरब सौदागरों भराएगा। हम लोग ख देख लेते हैं। कंपनी द्वारा खरीदा गया माल खाली स्थान में रखा जाता था, तो इसमें जो है कि फैक्ट्री भराएगा। आइए हम लोग ग देख लेते हैं। एक के बाद एक कई लड़ाइयों ने मराठों को खाली स्थान कर दिया, इसमें जो है कि कमज़ोर भराएगा। घ देख लेते हैं हम लोग। अंग्रेजों के साथ सबसे पहले आर्थिक और सहायक संधि स्वीकार किया, तो इसमें जो है कि शुजाउद्दौला भराएगा। अंग हम लोग देख लेते हैं। खाली स्थान ने विलय नीति का अनुसरण किया, तो इसमें जो है कि अंग्रेजों भराएगा। आइए अब लोग हम लोग दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। सही और गलत को बताइए। इसमें जो है क देख लेते हैं। यूरोप के व्यापारी भारत में अपना माल बेचने और बदले में यहाँ से सोने चांदी लेने आए थे, गलत। ख हम लोग देख लेते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का एकाधिकार मिल गया, ये सही है। ग देख लेते हैं हम लोग। भारतीय राज्य एकता के अभाव में एक एक कर अंग्रेज शासक के अधीन होते चले गए, सही है। हम लोग घ देख लेते हैं। कर मुक्त व्यापार से बंगाल के राजस्व का काफ़ी नुकसान हो रहा था, ये सही है। अंग देख लेते हैं। कंपनी सेना से की जीत हुई क्योंकि उनके पास काफ़ी भारतीय सेनाओं से बेहतर तोपें और बंदूकें थी, ये सही है। आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आइए विचार करें। इसमें पहला क्वेश्चन है, यूरोप की व्यापारिक कंपनियों ने भारत के राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू किया। उत्तर देख लेते हैं हम लोग। यूरोप की व्यापारिक कंपनियों का प्रमुख उद्देश्य व्यापार में अधिक से अधिक धन कमाना था। राज्य में व्यापार के एकाधिकार प्राप्त करने के लिए उन्होंने राजनीतिक क्षेत्र में दखल करना प्रारंभ कर दिया। उन्होंने अपने लिए अधिक सुविधाएं पाने के क्रम में राजनीतिक अधिकार प्राप्त करने की कोशिश की। उन्होंने यह भी देखा कि भारतीय राज्य एक दूसरे से लड़ने में मशगूल है। इस स्थिति का लाभ उठाने के लिए उन्होंने भारत में राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। इससे राजनीतिक सत्ता पर उनकी पकड़ भी मजबूत हो गई और उन्हें अधिक से अधिक व्यापारिक सुविधाएं भी मिल गई।
हम लोग दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, अंग्रेज बंगाल पर क्यों अधिकार करना चाहते थे? उत्तर हम लोग देख लेते हैं, बंगाल एक बड़ा और धनी प्रांत था, इसमें बिहार और उड़ीसा भी शामिल थे। बंगाल पर अधिकार प्राप्त करने का अर्थ होता कि वहाँ से अन्य यूरोपीय कंपनियों को व्यापार से दूर रखना और कुल मुनाफा स्वयं कमाना। अधिक से अधिक मुनाफा कमाने के लिए बंगाल पर राजनीतिक अधिकार प्राप्त करना अंग्रेजों के लिए जरूरी हो गया था, इसलिए अंग्रेज बंगाल पर अधिकार करना चाहते थे। आइए हम लोग आगे जो है कि तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, क्यों, क्या और किन परिस्थितियों में भारतीय शासकों ने सहायक संधि की शर्तों को स्वीकार किया? हम लोग उत्तर देख लेते हैं। भारत अनेक छोटे छोटे राज्य में बटा हुआ था। ये लोग आपस में लड़ते थे। आपस में लड़ने के कारण इनकी शक्ति कमजोर हो गई थी और धन का अभाव हो गया था, जिससे कि आधुनिक हथियारों को नहीं खरीद सकते थे। उनका खजाना खाली होने के कारण वे बहुत कमजोर हो चुके थे। अंग्रेज आपस में लड़ाते थे तथा उनका सहयोग करते थे, जिससे कि आपस में व्यापार कर सकें। व्यापार के रास्ते में जो भी राज्य आता उसे हराकर अप्रत्यक्ष रूप से उस पर शासन करते थे। इसके कारण भारतीय शासकों ने सहायक संधि स्वीकार कर लिया। हम लोग चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं, प्लासी और बक्सर के युद्ध में आप किस निर्णायक मानते हैं और क्यों? उत्तर हम लोग देख लेते हैं, सन सत्रह सौ सत्तावन में बंगाल के सिराजुद्दौला तथा अंग्रेज सिपाहियों के बीच युद्ध हुआ। इस युद्ध में सिराजुद्दौला मारा गया तथा अंग्रेजों ने उसके सेनापति मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाकर अंग्रेजों ने कंपनी बनाना प्रारंभ कर दिया। मीर जाफर ने जब अंग्रेज की गलत नीतियों का विरोध किया तो अंग्रेजों ने उसे हटाकर उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया। उसने भी अंग्रेजों की गलत नीतियों का विरोध करना प्रारंभ कर दिया। उसने मुगल शासक शाह आलम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजों की खिलाफत में तीनों के संयुक्त सेना आपस में मिलकर लड़े तथा बक्सर नामक स्थान पर सन सत्रह सौ चौंसठ में युद्ध हुआ, जिसमें भारतीय सेनाओं की हार हो गई। इस हार के पश्चात सत्रह सौ पैंसठ में शुजाउद्दौला और शाह आलम ने इलाहाबाद में क्लाइव के साथ समझौता पर हस्ताक्षर किया। समझौते के अनुसार इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा का दीवान मिल गई, जिससे इन कंपनियों को बहुत ज़्यादा मुनाफा होने लगा। इससे उन्होंने धीरे धीरे पूरे भारत पर अपना कब्जा करना प्रारंभ कर दिया। इससे यह पता चलता है कि प्लासी युद्ध की अपेक्षा बक्सर का युद्ध अधिक निर्णायक साबित हुआ। प्यारे बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।